हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rahul Sagar है और स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel study with Rahul Sagar में। चलिए बात कर लेते हैं आज के टॉपिक से रिलेटेड। आज हम जिस टॉपिक को टच करने वाले हैं वो है, आप सभी को पता है कि जब आप kvs के इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आप सभी को एक बायोडेटा फॉर्म फिलअप करके kvs interview panel को देना होता है, जिसमें आपको कुछ इन्फॉर्मेशन वहाँ पर शेयर करनी पड़ती है। आपकी, आ, आपका नाम, आपकी पोस्ट, मतलब जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपको उसमें लिख करके इंटरव्यू पैनल को देनी हुई होती हैं। ठीक है, तो ये बायोडेटा फॉर्म होता है जिसमें ये सभी चीज़ें लिखी हुई होती हैं। तो आज हम इसी बायोडेटा फॉर्म को किस तरीके से आप भरेंगे, क्या-क्या चीज़ें आपको उसमें लिखनी है, आ, इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और जो kvs interview panel होता है वो किस तरीके से आपसे इस बायोडेटा फॉर्म से आ, कैसे कैसे क्वेश्चंस और कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस रेज कर सकता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और ये जो बायोडेटा है एक बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है आपके इंटरव्यू में। ठीक है, तो इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जो हमारी आने वाली वीडियोस हैं उनको आप आसानी से देख सकें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आ, ठीक है, kvs biodata form को सबसे पहले हम डिटेल, आ, सबसे पहले हम बताएंगे आपको कि बायोडेटा फॉर्म किस तरीके से भरना है और फिर उसके बाद चर्चा करेंगे कि हम आ, कि बायोडेटा से कहाँ कहाँ से और किस तरीके से क्वेश्चंस आपसे बन सकते हैं। ठीक है, अलग अलग तरीके से क्वेश्चन बना सकता है जो पैनल होता है वो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि बायोडेटा फॉर्म को किस तरीके से भरते हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको उसका फॉर्मेट दिखा देता हूँ। ये जो बायोडेटा है, बायोडेटा फॉर्म फॉर्मेट आप देख लीजिए। सबसे पहले क्या होता है, यहाँ पर पोस्ट होता है, आप सभी देख पा रहे होंगे। आ, सबसे पहले क्या है, आपने जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, चाहे वो पीआरटी हो, टीजीटी हो या फिर पीजीटी हो, ठीक है, मतलब पीआरटी इसका जो फुल फॉर्म है, जैसे प्राइमरी टीचर, तो ये पूरी ही चीज़ लिखनी है आपको, ना कि पीआरटी। ठीक है, अगर आप पीआरटी लिखते हैं तो इसकी ना फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए, पता होना चाहिए। ठीक है, जैसे टीजीटी लिखते हैं तो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, ठीक है, पीजीटी लिखते हैं तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर। ठीक है, तो इस तरीके से आपको इनकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। ठीक है, आपने पीआरटी के लिए अप्लाई किया है तो आपको यहाँ पर पोस्ट लिखनी है पीआरटी, और टीजीटी के लिए अप्लाई किया है तो टीजीटी, और पीजीटी के लिए, लिए किया है तो पीजीटी। ठीक है, फिर उसके बाद सेकंड आता है आपका रोल नंबर। ठीक है, आपको फिर आ, जो भी आपका kvs के एग्ज़ाम में आपका रोल नंबर रहा है उसको यहाँ पर फिलअप करना है। ठीक है, फिर उसके बाद नेक्स्ट आता है कैटेगरी। आप जिस भी कैटेगरी से आते हैं, यूआर है मतलब अनरिजर्व्ड है तो आपको यूआर लिखना है, मींस जनरल कैटेगरी। ठीक है, अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो ओबीसी, ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस, हाँ वो तो जनरल में आ जाएगा, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन वाला, ठीक है। तो अगर एससी से आते हैं तो एससी, एसटी और भी जो आ, और भी जो कैटेगरी है, जो भी आपकी कैटेगरी है वो यहाँ पर फिल करनी है, ठीक है। फिर उसके बाद आता है नेम, ठीक है। क्या आपको फर्स्ट नंबर पर आ जाता है नेम, आपका जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। फिर उसके बाद आपका एड्रेस, जो भी कॉरेस्पॉन्डेंस और एड्रेस है आपका, उस एड्रेस को आपको इस फॉर्म में फिलअप करना है, ठीक है। और उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसको लिखना है। देखिए हाँ, सबसे पहले ना एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, इसमें ना एक क्वेश्चन बनता है कि बायोडेटा आ, क्या कंप्यूटराइज्ड होना चाहिए, मतलब कंप्यूटर के द्वारा टाइप किया हुआ हो या फिर आपका हैंड रिटन हो। तो मैं आपको बताऊँ कि ये दोनों तरीके से चल सकता है। kvs ने कहीं भी इस तरीके का जिक्र नहीं किया है कि ये हैंड रिटन ही होना चाहिए या फिर कंप्यूटर टाइप्ड ही होना चाहिए, तो ठीक है ना। अगर आ, मैं आपको ना ये चीज़ सजेस्ट करूँगा यहाँ पर, आ, अगर आपकी राइटिंग ठीक ठाक है तो आप ना इसको हैंड रिटन ही रखना। अगर आपकी राइटिंग ठीक नहीं है, आ, मतलब इस तरीके के कि आपको ही समझ नहीं आती, जो आ, जो चीज़ें आप लिखते हैं वही आपको समझ नहीं आती, तो दूसरा क्या समझेगा। तो इस तरीके से अगर ऐसी सिचुएशन है तो ऐसी सिचुएशन में आप इसे टाइप कर सकते हैं, ठीक है, टाइप करवा सकते हैं या खुद से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आ, ये दोनों तरीके से हो सकता है ना, ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप हैंड रिटन ही हो या फिर कंप्यूटर की द्वारा टाइप किया ही हो, दोनों में से किसी भी तरीके से आप वहाँ पर ले जा सकते हैं, ठीक है। आ, बात आ गई डेट ऑफ बर्थ की। डेट ऑफ बर्थ में एक पंगा होता है कि आ, जो डॉक्यूमेंट पे डेट ऑफ बर्थ है वो लिखें या फिर जो जेन्युइन आपकी है वो लिखें। ऐसा होता है ना कि आ, किसी की डेट ऑफ बर्थ अलग है, मतलब जेन्युइन तरीके से तो अलग है लेकिन डॉक्यूमेंट में अलग है। यहाँ पर जो लिखनी है आपको, जो डॉक्यूमेंट में डेट ऑफ बर्थ है आपकी, वो ही यहाँ पर फिलअप करनी है, ठीक है ना। सत्यवादी हरिश्चंद्र बन करके वो चीज़ें नहीं लिखनी है जो आपकी जो जेन्युइन डेट है। हो जाता है कभी-कभी जो कॉलेज वाले होते हैं या स्कूल वाले होते हैं वो स्टार्ट वो ना वो अपने ही तरफ से लिख देते हैं, जैसा कि मेरे केस में हुआ है। मेरे जो डॉक्यूमेंट में है आ, वो डेट ऑफ बर्थ मेरी जेन्युइन नहीं है, मीन्स कहने का मतलब यह है कि वो सही नहीं है, वो कॉलेज कॉलेज या स्कूल के द्वारा ही लिखी हुई थी, आ, तो वही चली आ रही है, ठीक है। तो डेट ऑफ बर्थ आपको वो लिखनी है जो आपके डॉक्यूमेंट में है, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें हम फादर्स और हस्बैंड नेम। अगर आपके फादर हैं तो फादर का नाम, और अगर आप फीमेल हैं तो अपने हस्बैंड का नाम, ठीक है। अगर आ, कोई अनमेरिड है तो, तो उसको फादर का नाम लिखना है। ये सभी चीज़ें तो आप जानते हैं। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ठीक है, ये सभी जो है जेन्युइन देने हैं, जहाँ पर अगर कोई भी kvs के रिगार्डिंग कोई भी मैसेज या कोई भी ईमेल आता है तो वो सभी चीज़ें आपकी ईमेल आपके फ़ोन नंबर तक आप उसके लिए मैसेज आ जाए, ठीक है। <clears throat> फिर उसके बाद बात करें हम आगे का जो सेवन्थ नंबर है अकेडमिक या प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस, क्या है सेवन्थ नंबर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर, अकेडमिक या professional qualifications beginning from plus two level. मतलब कि यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो ट्वेल्थ लेवल से स्टार्ट करनी है, आपको टेंथ से स्टार्ट नहीं करनी है। यहाँ पर करनी है क्या, आपको सबसे पहले ट्वेल्थ लिखनी है, आपने किस बोर्ड से किया है, कितने मार्क्स उसमें पाए हैं, मतलब ऑब्टेन किए हैं, ठीक है, और कितने में से ऑब्टेन किए हैं, ठीक है। तो आपको सबसे पहले सीरियल नंबर लिखना है वन, फिर उसके बाद प्लस टू आपने कहाँ से किया है, नेम ऑफ द एग्जामिनेशन यहाँ पर लिखना है आपको ट्वेल्थ, क्या लिखना है यहाँ पर ट्वेल्थ लिख लेना, ठीक है। हाँ, मैं यहाँ पर लिख नहीं पा रहा हूँ बट हाँ चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ धीरे धीरे। ईयर ऑफ पासिंग, मतलब आपने जो जो ट्वेल्थ जो है किस ईयर में पास की है वो यहाँ पर लिखनी है, ठीक है। उसके बाद टोटल मार्क्स ऑब्टेन्ड, कितने मार्क्स आपने ऑब्टेन किए हैं, मतलब कितने मार्क्स आपके आए थे ट्वेल्थ में, वो सब चीज़ें यहाँ पर लिखनी है, और कितने परसेंटेज आपका टोटल मार्क्स में से बन रहा है वो यहाँ पर लिखना है, और सब्जेक्ट आपके क्या-क्या थे वो सभी चीज़ें यहाँ पर लिखनी है। सब्जेक्ट ऑफर्ड में जो जो सब्जेक्ट थे आपके पास प्लस टू में, मतलब ट्वेल्थ में, वो लिखने हैं। सब्जेक्ट कैसे लिखने हैं आपको, आ, देखिए अगर आप सब्जेक्ट लिखते हैं तो पहला सब्जेक्ट इस तरीके से लिखना है, एक यहाँ, फिर एक उसके नीचे, फिर एक उसके नीचे, एक उसके नीचे। आ, होता क्या है, कुछ लोग आ, ऐसे लिख देते हैं, एक ये लिख दिया, एक फिर इसके बाद ये लिख दिया, फिर इसके बाद ये लिख दिया। इस तरीके से नहीं लिखने हैं, मतलब दो तीन एक ही लाइन में नहीं लिखने, एक लाइन में एक ही सब्जेक्ट लिखना है, ठीक है। इस तरीके से आपको लिखना है। फिर उसके बाद बात करें हम ड्यूरेशन ऑफ कोर्स की, तो ड्यूरेशन ऑफ कोर्स में क्या करना है, ट्वेल्थ मंथ ही होता है ना ट्वेल्थ का, तो आ, तो वो सभी चीज़ें यहाँ पे लिखनी है, मतलब कि मंथ में लिखना है, महीने में, मतलब कितने महीने लगे थे उस कोर्स को करने में। तो प्लस टू में तो ट्वेल्थ मंथ होता है, तो ट्वेल्व मंथ आपको यहाँ पर लिख देने हैं, ठीक है। आ, जिस भी बोर्ड से आपने किया है वो यहाँ पर लिख देना है, बोर्ड या यूनिवर्सिटी यहाँ पर लिखा हुआ है तो बोर्ड होता है, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, या फिर तमिलनाडु बोर्ड हो, किसी भी तरीके का कोई भी बोर्ड हो सकता है, तो यहाँ पर आपको बोर्ड लिख देना है, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें आ, सबसे पहले ट्वेल्थ, फिर उसके बाद ग्रेजुएशन, आपने जो भी ग्रेजुएशन किया है यहाँ पर, फिर उसके बाद ग्रेजुएशन आपका जो पासिंग ईयर है वो यहाँ पर लिखना है, आ, कितने टोटल मार्क्स ऑब्टेन किए थे कितने में से, वो सब चीज़ें यहाँ पर लिखनी है। टोटल मार्क्स, सबसे पहले टोटल मार्क्स ऑब्टेन्ड और मैक्सिमम मार्क्स, ये मतलब बाई करके, जैसे मानकर चलिए कि आपने पाँच सौ में से साढ़े तीन सौ नंबर पाए आ, लिए हैं, तो आपको इस तरीके से लिखना है यहाँ पर साढ़े तीन सौ बाई बटा पाँच सौ, इस तरीके से आपको लिखना है, ठीक है। तो ये हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद कितना परसेंटेज आपको बन रहा है ये सब चीज़ें, ठीक है, और क्या-क्या सब्जेक्ट थे उसी तरीके से जिस तरीके से मैंने आपको पहले बताया प्लस टू में, ठीक है। फिर उसके बाद ड्यूरेशन ऑफ कोर्स कितने महीने का था, ठीक है। तो ग्रेजुएशन कितने मंथ की होती है, थर्टी सिक्स मतलब थ्री इयर्स की, तो तीन साल हो गए, थर्टी सिक्स मंथ्स हो गए, ठीक है। उसके बाद यूनिवर्सिटी, जिस भी यूनिवर्सिटी से आपने किया है वो सब चीज़ें लिखनी, लिख देनी है, ठीक है। फिर उसके बाद ग्रेजुएशन, अगर किसी का पोस्ट ग्रेजुएशन है तो पोस्ट ग्रेजुएशन यहाँ पर लिखनी है। फिर उसके बाद अगर किसी का बीएड है तो बीएड भी लिखना है, बीएड लिखना है। ईयर ऑफ पासिंग, अब सब, अब तो ये चीज़ें समझ गए होंगे आप कि name of the examination means जैसे अगर बीएड लिखनी है तो बीएड यहाँ पर, ईयर ऑफ पासिंग मतलब जिस भी ईयर में आपने पास किया है वो यहाँ पे, ठीक है। और फिर उसके बाद टोटल मार्क्स कितने, कितने में से कितने मार्क्स लिए हैं आपने वो लिखना है, परसेंटेज कितना बन रहा है, आ, क्या क्या सब्जेक्ट थे, ड्यूरेशन क्या था कोर्स का और यूनिवर्सिटी क्या थी जिसमें आपने बीएड या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर बात करें हम आगे के कोर्सों की, अगर किसी ने पीएचडी या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, ठीक है, पीएचडी और इन सभी चीज़ों से भी आ, क्या आप, आपको लिख देना है, ठीक है। आ, लिखना तभी है आ, क्योंकि जब आपसे क्वालिफिकेशंस अगर वो जो इंटरव्यू पैनल है अगर वो देखेगा तो आपसे यहाँ से काउंटर क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट होने वाले हैं, आ, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा आगे कि बायोडेटा में जो, आ, मैं जो आगे जो नेक्स्ट पॉइंट है मेरा कि बायोडेटा में क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से बनेंगे और किस तरीके से बनेंगे, मैं इन सभी चीज़ों के बारे में आगे चर्चा करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये मैं हम ये बता दिया मैंने आपको कि क्वालिफिकेशंस किस तरीके से लिखनी है, ठीक है, अकेडमिक या प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन किस तरीके से लिखनी है वो आप समझ गए होंगे। फिर उसके बाद हम बात करें नंबर एट है experience along with pay matrix level और पे बैंड विद ग्रेड पे, ठीक है। तो आपका अगर कोई एक्सपीरियंस है, आपने कहीं पर टीचिंग की है या किसी भी तरीके का एक्सपीरियंस है और किस ग्रेड पे पर आप वहाँ पर सैलरी ले रहे थे, उन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर लिखना है। आ, किस पोस्ट पर थे, ठीक है, वो यहाँ पर लिख देना है किस पोस्ट पर थे और जिस इंस्टीट्यूशन या जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप वर्क कर रहे थे उस चीज़ को यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। और वो किस तरीके की बॉडी थी, गवर्नमेंट बॉडी थी या फिर सेंट्रल, सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट की बॉडी थी, किस तरह की बॉडी थी ये वो यहाँ पर लिख देना है। और कब से कब तक, यहाँ से यहाँ देखा है ना कि ये जो पॉइंट है पीरियड फ्रॉम टू, मतलब कब से कब तक आपने यहाँ पर काम किया था, वहाँ पर काम किया था, वो सब चीज़ें यहाँ पर लिख देनी, ईयर, ठीक है। और पीरियड ऑफ एक्सपीरियंस, कितने साल का एक्सपीरियंस था, कितने आ, दिन का, मतलब कितने महीनों का था, ठीक है, तो वो सब चीज़ें यहाँ पे लिख देनी है, पीरियड ऑफ एक्सपीरियंस और कितना पे मिलता था आपको, ठीक है, वो यहाँ पर लिख देना है। फिर उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो सबसे इम्पॉर्टेंट है a short note your suitability to the post. आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये जो है एक ना शॉर्ट नोट लिखना होता है आपको, मैक्सिमम उसमें फिफ्टी वर्ड्स लगते हैं, ठीक है। एक आ, ऐसा नहीं कि फिफ्टी वर्ड्स में ही हो, आ, हाँ लेकिन आ, कम मतलब फिफ्टी वर्ड्स जो हैं एक हाई हाईएस्ट लेवल है, इतने वर्ड्स में होना एक अगर एक दो ऊपर या नीचे हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आपको एक शॉर्ट नोट लिखना है, इसमें ना करीबन चार से पाँच बातें जो आपको अपने अंदर ऐसी लगती हों कि जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है वो सबसे हटके हों, ठीक है ना, मतलब बेस्ट ऑफ द बेस्ट हो, ठीक है, बेस्ट आउट ऑफ the best, ठीक है। तो इस तरीके का शॉर्ट नोट आपको तैयार करना है, हाँ, जो आपको सबसे अलग बनाए, ठीक है। और इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो लाने वाला हूँ कि शॉर्ट नोट किस तरीके से आपको बनाना है और क्या-क्या क्वालिटीज़, क्या किन चीज़ों को ध्यान में रख करके आपको ये शॉर्ट नोट लिखना है और किस तरीके से क्वेश्चंस इसमें बनेंगे, इन सभी चीज़ों के बारे में मैं अगली वीडियो में डिस्कस करूँगा कि शॉर्ट नोट किस तरीके से आपको लिखना है वहाँ पर, ठीक है। उसके बाद हम बात करें नाइन्थ जो नंबर है उसमें लिखा गया है कि एनी स्पेशल अचीवमेंट, अगर आपके द्वारा कोई भी स्पेशल चीज़ अचीव की गई है, आ, कोई भी कंपटीशन हो सकता है आपने जीता हो, किसी भी एग्जामिनेशन में आपने टॉप किया हो, ठीक है, आ, कोई भी स्पेशल अचीवमेंट है अगर आप जिसे आप चाहते हैं कि आ, ये लिखना चाहिए तो आप उसको यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। और बात करें स्पेशल अचीवमेंट की, तो यहाँ से अगर आप कोई ऐसी चीज़ लिखते हैं जिसके बारे में इंटरव्यू पैनल जानता है तो यहाँ से काउंटर क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट होने वाले हैं, तो उसके लिए भी आपको प्रिपेयर रहना है, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पर जो है सिग्नेचर होने हैं, सिग्नेचर होंगे, ठीक है, कैंडिडेट के जिसने भी ये फॉर्म फिल किया है, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें ये object no objection service vigilance certificate है, ठीक है। तो ओबी ओबीसी सर्टिफिकेट का फॉर्मेट भी यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो जिसका जिन लोगों का, जिन स्टूडेंट्स का जो ओबीसी का सर्टिफिकेट है वो यहाँ से फॉर्मेट डाउनलोड करना और यहाँ पर सब चीज़ें लिखी हुई हैं, जो जो चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं उन सभी चीज़ों को यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। और ठीक है, तो ये तो हो गया कि kvs biodata form आपको किस तरीके से भरना है। और अब बात कर लेते हैं हम ये जो बायोडेटा में से क्वेश्चंस किस तरीके से बना सकते हैं, जो इंटरव्यू पैनल है वो किस तरीके से क्वेश्चंस बना सकता है। देखिए शुरू से ही स्टार्ट करते हैं हम। जैसे पोस्ट है, अगर आप पीआरटी के लिए लिखते हैं तो आपसे पीआरटी की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, पीआरटी टीचर के क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए वो लिखी जा सकती है, वो पूछी जा सकती हैं आपसे, ठीक है। और मतलब पीआरटी अगर आप टीजीटी या फिर पीजीटी पोस्ट के लिए जा रहे हैं तो इनसे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें हम रोल नंबर, आपसे ना एकदम से रोल नंबर भी पूछा जा सकता है। आपको ना अपना रोल नंबर kvs का याद रखना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, कि इंटरव्यू में ना या कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि पता नहीं जो इंटरव्यू पैनल होता है उसमें जो बैठे हुए लोग होते हैं, पता नहीं कहाँ से किस तरीके से कैसे पूछ रहे हैं, लेकिन ये ना हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम उनको किस तरीके की इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं और वो उस इन्फॉर्मेशन में से किस तरीके के काउंटर क्वेश्चंस वो आपसे कर रहे हैं। तो आपको ना इस तरीके की इन्फॉर्मेशन उनको देनी है जिससे कि आ, वो लोग अगर काउंटर क्वेश्चन करते हैं उस इन्फॉर्मेशन से तो उनको आप आसानी से टैकल कर सकें, ठीक है। तो आपको कैटेगरी, फिर उसके बाद कैटेगरी बतानी है। जैसे आपसे एससी की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, आप आ, आपसे यूआर की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, ओबीसी की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है। तो इन सभी चीज़ों को आपको ना याद रखना है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस मतलब economical weaker section, UR की बात करें तो अनरिजर्व्ड कैटेगरी, ठीक है, और एससी की बात करें तो शेड्यूल्ड कास्ट, और एसटी की बात करें तो शेड्यूल्ड ट्राइब्स। ओके, आ, ये सभी चीज़ें मैंने बता दी हैं। और फिर उसके बाद हम बात करें, आगे आ जाता है नेम। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है नेम की। अगर हम बात करें तो नेम में क्या होता है कि आपके आपका जो भी नाम है उसका ना कोई ना कोई मीनिंग ज़रूर होगा। आपको अपने नाम का मीनिंग हंड्रेड परसेंट आपको पता होना चाहिए आपके नाम का मीनिंग क्या है। जैसे मेरे नाम का, आ, जैसे मेरा नाम राहुल है तो मेरे नाम की भी ना अलग-अलग मीनिंग है। तो इसी तरीके से आपको मेरे नाम के अलग, मतलब जो भी आपका नाम है उसके मीनिंग आपको पता होना चाहिए कि आपके नाम का मीनिंग क्या है, ठीक। फिर उसके बाद हम बात करें जैसे उस नाम से जुड़ी हुई कोई फेमस पर्सनैलिटी है उससे रिलेटेड भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे <clears throat> जैसे सपोज़ कीजिए अगर मैं इंटरव्यू में जाता हूँ तो मुझसे ना अगर आ, पूछते हैं तो किस किस से फेमस पर्सनैलिटी, जैसे राहुल गांधी है, एक पॉलिटिशियन है, ठीक है, उनसे आ, उनसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक। और उसके बाद बात करें हम, अगर कोई ट्रेंडिंग में न्यूज़ चल रही है आपके नाम से रिलेटेड तो वो भी पूछे जा सकती है, ठीक है ना। और जैसे अलग चीज़ें और चीज़ें अगर हम बात करें जैसे राहुल द्रविड़, ठीक है ना, राहुल शरद द्रविड़ जो फ़िलहाल में इंडियन क्रिकेट टीम के कोच हैं, उनके बारे में पूछा जा सकता है मेरे से। और एक राइटर भी हैं, फेमस राइटर भी हैं, आ, जो जो यात्रा वृत्तांत वगैरह लिखते थे, ठीक है, राहुल सांकृत्यायन जिनका नाम है, ठीक है ना। और इस तरीके वहाँ उनसे क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है ना। जो एक ओल्ड ओल्ड मैन होंगे वहाँ पर, जो पैनल में ओल्ड मैन होंगे तो उनको ना आ, मुझे लगता है कि साहित्य के बारे में ज़्यादा नॉलेज होगी, तो वो मेरे से राहुल सांकृत्यायन के बारे में पूछ पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया नाम से रिलेटेड। अगर हम नाम की बात करें तो आपको नाम का मीनिंग, फिर प्लस नेम से, आपके नेम से रिलेटेड जो भी फेमस पर्सनैलिटी हैं उनके बारे में आपको ना थोड़ा-थोड़ा बेसिक बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। आ, उनसे कोई भी क्वेश्चन बन सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उनकी आप जीवनी पढ़ लीजिए, लेकिन ऐसा नहीं है आप उनकी जीवनी ही पढ़िए, उनके बारे में थोड़ा-थोड़ा इन्फॉर्मेशन अ, मतलब पता कर लीजिए, और अगर आपसे काउंटर क्वेश्चन करें वो तो इससे वहाँ पर आप आसानी से उनको दे पाए, ठीक है। तो ये हो गया। फिर उसके बाद एड्रेस की बात करें, ठीक है। एड्रेस में आप क्या लिखेंगे, आ, सबसे पहले आप लिखेंगे आपका अगर कोई विलेज है, विलेज का नाम लिखेंगे, अगर सिटी है तो सिटी का नाम, अगर उस, अगर टाउन है तो टाउन का नाम, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या लिखना है, अपना डिस्ट्रिक्ट लिखना है, डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। जैसे, आ, अगर मैं अपनी बात करूं तो जैसे मेरा एक टाउन है, आ, स्मॉल टाउन है, जैसे दनकौर है, ठीक, ठीक है। और फिर उसके बाद डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो गौतम बुद्ध नगर है, और अगर उसके बाद बात करें तो यूपी स्टेट है, ठीक है, उत्तर प्रदेश। तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, दनकौर गौतम बुद्ध नगर उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अपना एड्रेस लिखना है। और फिर अब उसके बाद बात करते हैं हम कि आपको यहाँ से क्वेश्चन किस तरीके से मिल सकते हैं। देखिए, आपका अगर विलेज है तो आपके विलेज से किस आ, कोई फेमस चीज़ पूछी जा सकती है, आ, क्यों फेमस है आपका विलेज, इस तरीके से पूछ पूछ सकते हैं। और अगर हम बात करें तो आपके विलेज का कोई अटपटा सा नाम है या फिर कोई भी नाम है तो आपके विलेज का नाम क्यों पड़ा, इस तरीके से आपसे क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। और उसी तरीके से आपके डिस्ट्रिक्ट के ऊपर क्वेश्चन बन सकते हैं कुछ ना कुछ। अगर कोई ट्रेंडिंग में न्यूज़ चल रही है आपके स्टेट से रिलेटेड, आपके डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड, तो वो चीज़ें पूछी जा सकती हैं। आपका डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कौन है, ये चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं, ठीक है ना। और अगर आपके टाउन की बात करें तो टाउन का चेयरमैन भी आपसे पूछा जा सकता है। देखिए ना, डिटेल में अगर हम बात करें तो डिटेल में भी हमें ना थोड़ी-थोड़ी चीज़ें डिटेल में लेकर के चलनी है, ठीक है। तो ये हो गया एड्रेस के ऊपर बात। फिर उसके बाद हम बात करें डेट ऑफ बर्थ। फिर थर्ड पॉइंट पर आ जाती है डेट ऑफ बर्थ। आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है, देखिए चीज़ ना, एक चीज़ आपको बता देता हूँ मैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो डेट ऑफ बर्थ, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है उस दिन जो भी इंपॉर्टेंट डे है, ठीक है। जैसे आ, आ, अगर मैं अपनी डेट ऑफ बर्थ की बात करूं तो मेरी थर्ड जुलाई है, ठीक है। तो मतलब जो डॉक्यूमेंट्स में है वैसे अलग है, लेकिन अगर वैसे थर्ड जुलाई है तो इस दिन ना क्या होता है, international plastic bag free day. क्या है, international plastic bag free day है। तो इस तरीके से जो भी डे आपकी डेट ऑफ बर्थ के दिन है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और जिस दिन आपका इंटरव्यू है, ध्यान ध्यान से सुनना, जिस दिन आपका इंटरव्यू है, जिस डेट को आपका इंटरव्यू है उस दिन अगर कोई इंपॉर्टेंट डे है तो उसको भी याद कर लेना उस दिन, ठीक है, जिस दिन आप इंटरव्यू देने जाओ, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें हम फादर या फिर हस्बैंड नेम। देखिए फादर या हस्बैंड से क्या-क्या क्वेश्चन बना सकते हैं। आ, आपके फादर क्या काम करते हैं, उस काम से जुड़े हुए, आ, उस काम से जुड़े हुए कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। आपके हस्बैंड क्या करते हैं, इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इंटरव्यू का ना कोई एक सीक्वेंस नहीं है, बट वो सीक्वेंस ना आपके ऊपर डिपेंड करता है। क्या वो सीक्वेंस आपके ऊपर डिपेंड करता है, जो इन्फॉर्मेशन आप उस पैनल को दोगे उस पैनल में से वो छान करके उस पै, वो पैनल उस इंफॉर्मेशन में से जो चीज़ें हैं वो छान करके आपसे पूछेगा और उनके बारे में ना आपको बेसिक नॉलेज होगी ही होगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो आपसे ब्रह्मांड के बारे में पूछेगा कि आ, ये चीज़ ब्रह्मांड कैसे बना, ठीक है ना। तो इस तरीके के क्वेश्चन नहीं बनने वाले हैं आपके, आपसे बेसिक बेसिक क्वेश्चन ही बनेंगे और उनको आप आसानी से टैकल भी कर लोगे फिर, ठीक है। उसके बाद मोबाइल नंबर, इससे कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, अगर बना तो कोई टेक्नोलॉजी से रिलेटेड होगा, ठीक है। ईमेल आईडी, ईमेल से रिलेटेड अगर किसी को कंप्यूटर नॉलेज अपने शॉर्ट नोट में लिखता है तो उससे ईमेल से भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। हाँ, इसकी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है। और उसके बाद बात करें हम एकेडमिक और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस की, ठीक है। यहाँ से देखिए एकेडमिक और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन से किस तरीके के क्वेश्चन बनेंगे। ट्वेल्थ में क्या साइड थी, ठीक है, सब्जेक्ट नेम पूछे जा सकते हैं आपसे। और देखिए ये सब चीज़ें अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन से जो भी क्वेश्चन बनेंगे, जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं, बेसिक नॉलेज उसकी होगी ही आपको, और वहाँ पर आप आसानी से उनके आंसर भी दे पाओगे। हाँ, एक चीज़ है, अगर आपने मानकर चलिए आपका ट्वेल्थ में थी साइंस साइड, लेकिन आपने ग्रेजुएशन में कोई और साइड ले ली है, तो वहाँ पर दिक्कत है आपको ना उस आ, वहाँ पर वो हंड्रेड परसेंट काउंटर क्वेश्चन करेंगे, या फिर कोई गैप है, अगर आपकी आ, आपकी एजुकेशन में अगर कोई गैप है उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकता है कि आप, आपने गैप क्यों किया, ठीक है ना, तो वहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आपको प्रिपेयर रहना है और ऐसा आंसर नहीं करना है कि जिससे कि वो पैनल आपको आ, मतलब स्टेप बाय स्टेप फंसाता रहे, ठीक है। ऐसा नहीं करना है आपको ना, एक सटीक आंसर देना है। अगर आप अब सबसे पहले अपने माइंड को शांत करना है और उस क्वेश्चन को धीरे ध्यान से सुनना है कि वो जो पैनल है वो किस तरीके से बात कर रहा है और क्या क्वेश्चन वो पूछ रहा है, ठीक है। बात करें हम आ, इसकी एकेडमिक और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस की, तो यहाँ पर यही है कि आपको, आपको अगर आपने जो भी सब्जेक्ट पढ़ा है उसकी बेसिक नॉलेज आपको होगी, चाहे वो ट्वेल्थ में हो, चाहे वो ग्रेजुएशन में हो, चाहे वो पोस्ट ग्रेजुएशन में हो, बीएड में हो, या फिर कोई अदर चीज़ हो, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं कोई एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस से रिलेटेड भी आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं। कहाँ पर एक्सपीरियंस लिया था, क्या चीज़ आपने वहाँ पर पाई, क्या चीज़ आपने वहाँ पर सीखी, ठीक है ना, किस तरीके का आपका एक्सपीरियंस रहा, आ, क्या चीज़ सबसे गलत लगी, क्या चीज़ अच्छी लगी, इस तरीके से वहाँ पर चीज़ें वहाँ पर क्वेश्चन बन सकते हैं एक्सपीरियंसेस को लेकर के, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें हम शॉर्ट नोट। देखिए ये जो शॉर्ट नोट है ना, ये बहुत ही बहुत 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 इंपॉर्टेंट, एक बहुत ही ज़्यादा मेजर रोल प्ले करता है आपके सूटेबिलिटी दिखाने के लिए कि पोस्ट को, ठीक है। इन ये जो जो चार से पाँच लाइन बनेंगी फिफ्टी वर्ड्स की, आ, इनमें जो भी चीज़ें आप लिखोगे वो ना आपके अंदर होनी चाहिए, वो ना इंटरव्यू पैनल को आप में वो चीज़ दिखनी चाहिए, ठीक है ना। इस तरीके की आपको वहाँ पर शॉर्ट नोट लिखना है।
और जो भी काउंटर क्वेश्चन, सबसे पहले ना आप अपना शॉर्ट नोट तैयार कीजिए और आप खुद से अनुमान लगाइए कि यहाँ से किस तरीके से काउंटर क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। आ, सबसे पहले आ, मतलब अभी ना कुछ लोग अभी घबराए हुए होंगे कि किस तरीके से शॉर्ट नोट बनाना है। आ, मैं ना अभी मतलब कुछ एक दो दिन में आ, इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा किस तरीके से आपको शॉर्ट नोट लिखना है और किस तरीके से कैसे कैसे काउंटर क्वेश्चंस बन सकते हैं। अपना शॉर्ट नोट लिखूंगा मैं और उसमें किस तरीके से काउंटर क्वेश्चन बन सकते हैं उनको भी लिखूंगा, जिससे कि आपको ना एक आइडिया लग जाएगा और आपको अपना शॉर्ट नोट तैयार करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। और फिर उसके बाद बात करें हम स्पेशल अचीवमेंट की। स्पेशल अचीवमेंट से आपने जो भी स्पेशल अचीव किया है, कोई भी कंपटीशन है, कोई भी एग्ज़ाम है, उसमें टॉप किया है, तो वहाँ की क्या-क्या, आ, क्या-क्या क्वालिटीज़ रही आपको, क्या-क्या वहाँ पर चीज़ें सीखने को मिली, ये चीज़ें वहाँ से पूछी जा सकती हैं, ठीक है। उसकी भी, उसकी ना, आ, एक, एक डीप नॉलेज रख लेना अगर आप, आपने कोई भी स्पेशल अचीवमेंट रखते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें हम, आ, तो ये सब चीज़ें होगी, आ, तो आ, सारी चीज़ें होगी फिनिश, ठीक है। इस तरीके से आपको क्वेश्चंस वहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो हमारी आने वाली वीडियोस है उनको आप आसानी से देख सकें, ठीक है दोस्तों। और आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत लग रही है सच में। और एक ना आगे जो भी हम इंफॉर्मेशन शेयर करने वाले हैं वो सभी चीज़ें मेरे एक्सपीरियंसेस पर बेस्ड हैं और यकीन मानिए जितनी भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा वो सभी एक एक्सपीरियंस्ड टीचर्स से गेन करने के बाद आपको प्रोवाइड कराई जा रही हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों सभी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से क्वेश्चन कहाँ कहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चंस आपसे बन सकते हैं, क्या आगे जो भी वीडियोस आने वाली हैं उन सभी में मैं आ, किस तरीके से क्वेश्चंस, क्या क्या क्वेश्चंस होते हैं इंटरव्यू में, चालीस से पचास क्वेश्चंस ले लेकर के आने वाला हूँ एक वीडियो में, ठीक है। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो ठीक है, आप फ़िलहाल हो गया, ठीक है, सारी बातें होगी। एंड लास्ट में thanks and thanks for watching.